नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा के संग के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। कोरोना के खिलाफ जंग जारी है, लेकिन हर दिन भारत में जो है कोरोना आक्रांतों की संख्या लगातार बढ़ रही है। पाँच हजार का यह आंकड़ा पार कर चुका है, एक सौ उनचास लोगों की मौत हो चुकी है। हालांकि इस बीच राहत की खबर यह है कि 401 लोग ठीक भी हो चुके हैं, लेकिन पिछले 24 घंटे में सात सौ तिहत्तर लोग नए, तिहत्तर नए मामले पाए गए हैं और पूर्वोत्तर भारत में कुल यह आंकड़ा 33 के पास पहुंच चुका है। मुद्दा और 14 आज लॉकडाउन का 15वां दिन है। बहुत से लोगों को मुश्किलें हो रही है क्योंकि वो लॉकडाउन में है, खासकर मजदूर वर्ग, किसान और गरीब लोगों के, गरीब लोग जो है वो मुश्किल में है। सरकार ने योजनाओं की घोषणा तो कर दी है, लेकिन क्या ये योजनाएं उन तक सही तरह से पहुंच पा रही है? एक तरफ प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री ने राहत कोष के लिए, फंड के लिए भी लोगों से आह्वान किया है। कॉरपोरेट क्षेत्र का अब तक का जो योगदान है वो बहुत अच्छा रहा है। और ASSAM की बात करें तो ASSAM में आठ, आठ करोड़ से ज़्यादा की राशि जमा हो चुकी है मुख्यमंत्री रिलीफ फंड में। क्या यह पर्याप्त है? क्या गरीबों, गरीबों के लिए जो योजनाएं शुरू की गई है, मुफ्त चावल की या राशन की व्यवस्था है, क्या वो सही तरीके से आगे बढ़ रही है? इन मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में है कांग्रेस के प्रवक्ता रमन झा, भाजपा के उपा-, प्रदेश उपाध्यक्ष Vijay Gupta ji. Vijay Gupta ji PM care fund के इंचार्ज भी है ASSAM में। आ, विजय जी, ये पीएम केयर फंड का इंचार्ज बनाया गया है आपको, ये है क्या एक्चुअली? इसी से शुरुआत करते हैं आज का मुद्दा।
देखिए, जो अभी हमारे सामने जो वैश्विक महामारी COVID-19 आया, स्वाभाविक रूप से इसे सभी लोग अवगत तो हो ही चुके हैं, इसके बारे में कुछ विशेष नहीं कहना है। इसको दृष्टिगत रखते हुए प्रधानमंत्री ने स्पेशली COVID-19 के लिए एक फंड क्रिएट किया, क्योंकि आवश्यकता आज है लोगों को आइसोलेट करने की, लोगों की टेस्टिंग की, और टेस्टिंग के बाद जो पर्सनल आज जो भी फ्रंट लाइन में हमारे जो हेल्थ वर्कर हैं उनके जो है पर्सनल प्रोटेक्शंस किट की बात है, मास्क की बात है, सैनिटाइज़र की बात है, सब, सब कुछ के लिए एक रकम चाहिए। इसलिए प्रधानमंत्री ने इस महत्व, मतलब इस सहयोग के कार्यक्रम में पूरे देश के सभी वर्गों को आह्वान किया है। पीएम केयर फंड के नाम से एक अकाउंट खोला गया है, बाकायदे उसका अकाउंट नंबर भी है, और चार पांच तरीकों से उसमें डोनेशन की बात कही गई है, जैसे आरटीजीएस है, एनईएफटी है, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, और जो हमारे यूपीआई है, भीम है, आ, बाकी पे और भी जो भी हमारे ये हैं उनके द्वारा भी दी जा सकती है।
जी, जी।
अब सवाल इसमें ये आता है कि दूसरे जो फंड हैं, there are so many funds for the relief, तो ये फंड उससे अलग इसलिए है कि इसमें इसका एक ही पर्टिकुलर नेचर ये है कि स्मॉल डिनोमिनेशंस का, इसमें बहुत बड़ी रकम नहीं चाहिए।
जी। जी।
हर व्यक्ति अपने सामर्थ्य के अनुसार जो दे सके, मिनिमम इसीलिए कहा गया है सौ रुपया, but natural minimum is the hundred rupees, but there is no limit for the maximum one.
जी।
Maximum के लिए कहीं कोई लिमिट रखा नहीं गया है, किंतु प्रधानमंत्री ने अपील में कहा है कि हमको स्मॉल डिनोमिनेशन में पैसा चाहिए। सौ रुपया से लेकर के दो दो सौ रुपया, पाँच सौ रुपया, हज़ार रुपया, दो हज़ार रुपया करके अगर सभी लोग देते हैं, इस देश की संख्या, जनसंख्या 130 करोड़ है, उसका अगर हाफ परसेंट भी लोग अगर देते हैं तो बहुत पैसा इसके अंदर में आ सकता है। जिसे कहा गया है कि बूंद बूंद से सागर भरता है।
जी।
तो ये जो है, ये कॉन्सेप्ट अपने आप में सबके पार्टिसिपेशंस का, सबकी मन के अंदर में ये आस्था प्रबल करने का कि हम राष्ट्र के सम-, राष्ट्र के सामने अगर कहीं कोई दिक्कत आती है तो हम उसके लिए तन से लॉकडाउन है, मन से हर आदमी जो है फ्री है, शुभ भावना और शुभकामना के द्वारा वो कर सकता है और धन वो दे सकता है, आराम से हर व्यक्ति धन दे सकता है। तो इसलिए प्रधानमंत्री का ये जो आह्वान है ये स्वागत योग्य है और बहुत से लोग आगे बढ़कर आ रहे हैं। इसके बावजूद आपके माध्यम से आपने उठाया, आपके लिए धन्यवाद।
जी।
मैं अपील करना चाहता हूं कि जो लोगों ने अभी तक इस फंड में नहीं दिया है वह जरूर दें। इसमें कितना अमाउंट है कि हम कम लोगों को लगता है कि अरे हमारे इतना से देने से क्या होगा। कई लोगों से मैंने बात किया तो अरे भाई हम पाँच सौ रुपया दे देंगे, दो सौ रुपया दे देंगे, क्या होगा। ऐसा नहीं, हर व्यक्ति ये निश्चित करे कि हमको कुछ न कुछ इसमें देना है और उससे इस देश के सामने इस महामारी से जूझने के लिए, संघर्ष करने के लिए हम हमारे देश को एक सहायता के रूप में हम अपने आप को प्रस्तुत कर पाएंगे।
जी हाँ, बिल्कुल, और सभी को इसके लिए आगे आना चाहिए। आप पीएम केयर फंड में डोनेट कर सकते हैं, क्योंकि मिनिमम सौ रुपये से और मैक्सिमम की कोई लिमिट है नहीं।
मैक्सिमम कोई लिमिट
आपदा से गुजर रहा है देश, तो सबको मदद के लिए आगे आना चाहिए। प्रधानमंत्री ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी आज और कई सुझाव भी आए। इससे पहले कांग्रेस कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी ने पांच सुझाव भी दिए थे। इसमें यह कहा गया कि पीएम केयर फंड का जो फंड का जो पैसा है उसको प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत fund P M N F R F R F में कन्वर्ट कर देना चाहिए, इसमें नहीं देना चाहिए। रमन जी, अभी प्रधानमंत्री ने कुछ देर पहले सर्वदलीय बैठक बुलाई, सबसे सुझाव मांगे। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सोनिया गांधी ने अपने पत्र में जो पांच सुझाव दिए हैं बेहद ही शानदार बेहद ही शानदार सुझाव थे, लेकिन ये पीएम केयर फंड को इसमें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत फंड में बदल देने की जो उन्होंने ये कही है, इसके पीछे मंशा क्या है?
देखिए, प्रधानमंत्री राहत कोष पहले से ही है, पुराना है और आज तक देश में जो भी प्राकृतिक आपदा हो या <clears throat> मानवीय आपदा जो भी हो, उसको प्रधानमंत्री चाहे फ्लड इफेक्टेड हो रहा हो या कुछ भी रहा हो, तो उसे प्रधानमंत्री राहत कोष से लोगों के बीच तक जो आम जनता है उन तक पहुंचा गया, उन तक जो सुविधाएं हैं दी गई, उनको कॉम्पनसेशन से लेके जो भी है।
जी। जी।
<clears throat> अभी भी हम ये है कि आपको, आपके पास ऑलरेडी एक संस्था है, लोग उसमें भी डोनेशन देते हैं, प्रधानमंत्री राहत कोष में भी, चाहे हमारे ASSAM में भी मुख्यमंत्री राहत कोष है, तो हम मुख्यमंत्री राहत कोष में लोग चंदा देते थे और सरकार का भी पैसा होता है, लोग डोनेशन देते हैं और उससे समाज के लिए काम होता है।
जी।
तो यह इसके लिए उन्हों-, उन्होंने कहा होगा कि आप दो संस्था को बना के जो काम को बांट रहे हैं और ऑलरेडी प्रधानमंत्री राहत कोष के बाद मुख्यमंत्री राहत कोष है, तो उनके जरिए आप लोगों तक पहुंचिए। अभी ज़रूरत है कि कोई नई संस्था खोलकर नया संस्था को डेवलप करने के बजाय जो पुरानी संस्था है उसके जरिए जल्द से जल्द लोगों तक पहुंचे, क्योंकि ये महामारी पूरे विश्व में फैला हुआ है और एक ऐसा महामारी है कि आपकी आर्थिक स्थिति को भी चौपट कर चुका है।
जी।
अभी ऐसा है कि आप जानते हैं कि भारत में माने एक भारत की जो जनसंख्या है 130 करोड़, उसमें 60% लोग ऐसे हैं जो दिन दिहाड़ी मजदूरी करके खाते हैं, चाहे वो शहर में हो या गांव में हो, चाहे कृषि करके किसी क्षेत्र में दिहाड़ी करते हो या व्यावसायिक क्षेत्र में दिहाड़ी करते हो, इंडस्ट्रियल क्षेत्र में दिहाड़ी करते हो, तो उनकी अवस्था दयनीय है। अभी आने वाला दिन में हम और लॉकडाउन की मांग कर रहे हैं और जो परिस्थिति है जिस तरह से आप देख रहे हैं कि रोज़ रोज़ यह फैलता जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है, तो लॉकडाउन आगे भी होने की संभावना है।
जी।
तो ऐसे में जल्द से जल्द लोगों तक पहुंचा जाए। आज 15 दिन हो गया, अभी तक 15 दिन हो चुका है और लोगों को जो राहत मिलना चाहिए नहीं मिल रहा है। बहुत सारे क्षेत्र से ASSAM में भी और भारतवर्ष के दूसरे राज्यों में भी देखा गया है कि आम लोगों तक यह राहत पहुंच पाना अभी भी बहुत ही कठिन हो रहा है। ग्रामीण क्षेत्र में तो ठीक भी है कि बहुत सारे लोग मजदूर हैं जो, जो क्या है कि अनाज वगैरह अपने यहाँ जमा करके रख लेते हैं, काम करते हैं, काम के बदले उनको अनाज मिल जाता है, तो ठीक है। लेकिन शहरी क्षेत्र में क्या होता है कि लोग रोज़ कमा रहे हैं और रोज़ कमा खा रहे हैं, रोज़ बाजार करते हैं, सुबह जाते हैं दिहाड़ी करते हैं, शाम को जो पैसा मिलता है उससे बाजार करके घर में लेके जाते हैं, तो वो स्टॉक नहीं कर पाते हैं अनाज का, या कोई स्टॉक नहीं होता है, तो उनके घर तक राशन पहुंचाया जाए।
जी। जी। जी।
आप इसके लिए पीडीएस की व्यवस्था जो है, राशन का जो दुकान है, राशन कार्ड या राशन की दुकान से।
मैं रमन जी, मैं आपको एक मिनट रोकना चाहता हूँ। हमें ये जो आप पीडीएस की व्यवस्था की बात कर रहे हैं, सही है, केंद्र से योजनाओं के तहत राज्यों में भेजी जा रही है, लेकिन जिला स्तर पर क्या हो रहा है इसका एक नज़ारा हम आपको दिखाएंगे। हाफलोंग, हाफलोंग में जब आपको मालूम है हाफलोंग पहाड़ी इलाका है, वहाँ पे बहुत दूर पैदल चलकर वो सुलभ मूल्य की दुकान पर पहुँचते हैं, लेकिन सुलभ मूल्य का जो दुकानदार है, हम बाकायदा आपका उनकी आवाज़ भी सुनाएंगे कि उन्होंने वो 25 किलो की जगह 23 किलो चावल दे रहे हैं, ऐसे काट चावल काट रहे हैं लोगों से।
हम्म, हम्म।
इतना दूर पैदल चलकर लोग उम्मीद में आए हैं कि फ्री में राशन मिल रहा है, आ, और वजह पूछने पर वो, वो, वो एकदम मतलब बही खाता बंद कर देते हैं, कहते हैं आप नहीं देंगे, आपको पुलिस में जाना है, कहीं भी जाना है जाओ। एक बार हम आपको सुनाते हैं वो क्या कह रहे हैं।
एक महीना, एक महीना में कैसे दे रहा है आप? एक महीना में चावल कैसे दे रहा है?
जितना मिल रहा है उतना दे रहा है।
नहीं, कितना दे रहा है इसलिए तो पूछ रहा है, कितना? थर्टी, पच्चीस?
हमने कितना मिलेगा? बीस के जी में अठारह के जी मिलेगा, एक के जी काटेगा, सत्रह के जी मिलेगा।
मतलब काटने का कैसा सिस्टम हो गया इधर में?
एक के जी वहाँ में भी काटा है तो अब तो कल में भी वहाँ भी बोला ना।
हम पूछता है
वाह, फ्री में दे रहा है तो चावल।
अरे फ्री में दे रहा है वो तो गरीब लोग बीपीएल तो दे रहे हैं ना, थोड़ी ना आपका पैकेट से दे रहा है ये।
तो हम लोग हमारे यहाँ में काम ही है, हमारे यहाँ में कहाँ दिया हमको? कैरिंग सेरिंग कुछ देते नहीं है।
तो रुकिए, मैं पूछ रहा है।
कैरिंग वेरिंग देते नहीं है।
अरे यार सभी के साथ में एक आप एक एक किलो काटने से दो दो किलो करने से कितना कितना हो गया, कितना दिया अभी?
अच्छा दाई, कति लाग्ने यहाँ?
कितना कितना जन को दे दिया अभी?
फोन करो पुलिस से बोला, फोन करो।
अच्छा दाई, कति लाग्ने अठार केजी?
नहीं, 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 फोन कर दो, फोन कर दो यार।
मेरो चाहिँ दिनु न,
अरे, बोले, बोले, नहीं देगा, नहीं देगा, छोड़ दो। नहीं सही फैसला करेगा वहाँ फैसला करेगा। पुलिस से ऐसे फोन करो, इतना फैसिलिटी दे रहा है कभी भी भैया, हम लोग को कुछ नहीं मिल रहा है भैया, हम लोग कुछ नहीं है, एक रुपया भी नहीं, हम इसलिए बोल रहे हैं हम।
देखिए, हम नहीं, नहीं, मैं, मैं, मैं लगने से हम लोग देगा, मैं मेरा नंबर लगवा हम दे देगा आपका एक दिन कितना हजरा मैं दे रहा हूँ, अब भी तुरंत दे देगा।
हाँ, अरे एक दिन का बात नहीं है ना भैया, एक दिन का बात नहीं है पता।
पब्लिक लोग भूखा है, प्लीज मेरा बात सुनो, पब्लिक लोग भूखा है, जितने आया लगने से आप मेरा नंबर रख दो, आपका एक दिन पाँच सौ रुपये तो मैं पाँच सौ देगा, हजार।
हाँ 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 हम्म एक दिन का बात नहीं है ना भैया, एक दिन का बात नहीं है ना, एक दिन, हाँ, एक दिन तो भैया नहीं है ना।
नहीं भाई साहब देखिए मैं, मैं ऐसा वाला बंदा नहीं।
आपका नंबर दीजिए तो, आपका नाम दो।
हाँ मेरा नंबर रखिए, हाँ, नाम, नाम लिखिए। लगने से भाई साहब मेरे से बात कीजिए, हम दे देगा, कोई तकलीफ नहीं।
नहीं नहीं, एक दिन का बात नहीं है, गरीब तो यहाँ में है ही नहीं है, एक तो गरीब नहीं है हमारे साथ, एक भी नहीं।
गरीब लोग का भविष्य कीजिए,
हो,
क्यों नहीं, क्यों बोलने से सुनिए
गरीब नहीं यहाँ पे।
उन्नाइस केजी एक केजी काटेर
सुनिए हमारे सबका हाजिर है बाजार में जितने भी काटे ये सब जैसे सब कपड़ा दुकान, क्या दुकान, हैंड सबका है।
अरे भाई हम लोग को तो कुछ नहीं।
बस्ती वाला दुई चार जो है हमें हमारे यहाँ में कुछ नहीं।
चलो चलो एक, एक, एक काम कीजिए, आप, आप और हम, हम बात करेंगे, पहले उन
अच्छा दाइ, वान नगर्नु न, मलाई भनिदिनु न पहिला।
हाँ
लोग का चावल दे दो, ठीक है? मैं बात।
तो ये आप देख रहे थे डिमा हसाओ के एक ज़िले का दृश्य है ये, उम, उमरांगसू का। उमरांगसू के सुलभ मूल्य के दुकानदार जो है वो एक युवक ने जब पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि ऐसा ही होता है और आप ज़्यादा करेंगे तो पुलिस में जा सकते हैं और मैं अभी किसी को सामान नहीं बांटने वाला। आपको एक बार फिर बता दूं कि जो उमरांगसू इलाका है वहाँ पे लोग चार पाँच घंटा, छः घंटा, दस घंटा तक उनको पैदल चल के शहर में आना पड़ता है। मुफ्त, सरकार ने तो मुफ्त राशन की घोषणा कर दी है, लेकिन ज़मीनी हकीकत ऐसी है कि एक तो लोग परेशान हैं, वो कुछ लोगों ने लिया, बोले हमें कोई मतलब नहीं है, पच्चीस किलो उसकी जगह तेईस किलो अगर हमें मिल रहा है, कम से कम मिल तो रहा है, हम खाली हाथ तो वापस नहीं जाएंगे। भाजपा के, भाजपा के नेता हमारे साथ है विजय गुप्ता जी। पीडीएस सिस्टम की हकीकत है और भी दृश्य है हम आपको दिखाएंगे। इस, इस मुश्किल घड़ी में किस तरह का कारोबार हो रहा है आपने देखा, इस पर टिप्पणी कीजिए आप।
देखिए, ये घड़ी तो निश्चित रूप से मुश्किल की है और जब भी कोई व्यवस्था होती है वो व्यवस्था सही तरीके से चले, इसमें सबका ही दायित्व होता है, हर व्यक्ति अपने दायित्व का सही निर्वाह करे और लोभ से मुक्त हो, तभी जाकर के हम क्या है कि जो व्यवस्था है वो व्यवस्था सही और सटीक होती है।
जी।
निश्चित रूप से आज ये बात आप देख के चलिए कि इसकी ये जो कोरोना जो आया है COVID-19, अब ये डिजीज जिस तरह से ये स्प्रेड कर रहा है और संक्रामक है, और दूसरी तरफ क्या है कि संक्रामक होने के साथ साथ हर लोगों के मन के अंदर में पैनिक है, भय है, और दूसरी तरफ लॉकडाउन की स्थिति है, लोगों को कहीं भी स्वच्छंद जाना या कुछ कहना या कुछ करना ये थोड़ी अपने आप में एक मजबूरी है।
जी। जी।
तो इन विशेष परिस्थितियों में मतलब COVID-19 की जो विशेष जो है समस्या है, उस समस्या के अंतर्गत सरकारी मशीनरीज हो या जो पीडीएस के जो राशन वाले दुकानदार हों या जो हमारे बेनिफिशरीज हैं, ये सभी का एक सामूहिक दायित्व होता है कि इस व्यवस्था को सही तरीके से लागू करें।
जी। जी।
और भारत बहुत बड़ा देश है, अनाउंसमेंट हम करते ज़रूर हैं और एकदम ज़मीन तक उसको सही तरीके से ले जाने के लिए ये कलेक्टिवनेस जब तक हमारे बीच में एक सामूहिक दायित्व का भाव नहीं आएगा तब तक कोई भी व्यवस्था सही नहीं हो सकती है।
जी।
निश्चित रूप से आपने जब उजागर किया है तो ये नोट डाउन हमारी सरकार भी कर रही है, हम लोग भी कर रहे हैं, और इसको कैसे ठीक, चुस्त और दुरुस्त किया जाए ये हमारा पहला और प्रथम पुनीत कर्तव्य है और हम इसको करने के लिए आगे बढ़ेंगे। और ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी ये समय लोभ का नहीं है, लोगों के अंदर में भय भी है, लेकिन अभी हमको भय और लोभ से मुक्त होना ही पड़ेगा।
जी हाँ, भय और लोभ से मुक्त होना पड़ेगा। रमन जी, आप कुछ कहना चाहते
हाँ, नहीं, यही ये जो आपने दिखाया अभी <clears throat> यह सिर्फ कार्बी आंगलोंग या डिमा हसाओ में नहीं बल्कि प्रायः सभी जिलों में ऐसा हो रहा है और यहाँ तक कि गुवाहाटी में भी।
जी। जी। जी।
आप गुवाहाटी में देखेंगे कि गुवाहाटी का जो पहाड़ी अंचल है वहाँ अभी तक लोगों के पास राशन नहीं पहुँचा है, लोगों में हाहाकार मचा हुआ है क्योंकि और प्रायः पहाड़ी अंचलों पे जो पहाड़ पे बसे हुए हैं वो दिन दिहाड़ी करने वाले मजदूर ज़्यादा हैं।
जी।
<clears throat> लेकिन ये कमी वहीं नहीं दिख रही है, यह सरकार के कैबिनेट में भी इस तरह के जो आप कोऑर्डिनेशन की कमी दिख रही है।
जी।
आप देखेंगे कि हेल्थ मिनिस्टर या है जो हर जगह काम कर रहे हैं या फील्ड में घूम रहे हैं, तो वहीं आप यह भी देख सकते हैं कि जो food and civil supply minister है उनकी अकर्मण्यता मैं कहूँगा कि वो अकर्मण्य की तरह हैं, उनकी उनको बाज़ार पे कंट्रोल नहीं है, सामानों का दाम बढ़ रहा है, राशन के दुकान में राशन नहीं है। उसके अलावा आप देखेंगे कि दूसरे ज़िले से जो लोग आते हैं, जो तिनसुकिया, DIBRUGARH, बराक वैली से लोग आ रहे हैं, उनका राशन कार्ड वहाँ है, तो वैसे लोग यहाँ राशन कार्ड नहीं बनवाते हैं।
जी।
वो लोग आज यहाँ इस COVID-19 के लॉकडाउन में गुवाहाटी में फंसे हुए हैं, तो उनको राशन कार्ड के जरिए तो चावल या राहत नहीं मिल रही है, तो ऐसे लोगों तक भी राशन पहुँचाया जाए।
जनधन खाते के तहत केंद्र सरकार जो है वो कहती है कि पैसा देंगे लोगों में, लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले ही दो लाख बत्तीस हज़ार लोगों का खाता स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, दूसरे बैंक का तो छोड़ दीजिए, लोगों का खाता जनधन खाता बंद कर दिया था।
जी।
अब उन लोगों का खाता को फिर से आप जब तक रीओपन नहीं होता है, आप कहाँ से पैसा भेजिएगा उनके अकाउंट्स में? एक परिवार को पाँच सौ रुपया आपने भेज दिया उनके महिला खाता धारक के अकाउंट्स में। अब वो लेने के लिए वो पंद्रह किलोमीटर, आज हमारे पास एटीएम कहाँ है? आप बागान एरिया में चला जाइए, चाहे ग्रामीण क्षेत्र में चाहिए चले जाइए, तो पंद्रह किलोमीटर बीस किलोमीटर तक एटीएम नहीं है। आप वहाँ तक जाइए तो पुलिस रास्ते में पकड़ के पीट रही है। तो लोगों को अभी राशन चाहिए उनके घर तक, ताकि कम से कम वो भूखे ना मरे।
जी। जी।
COVID19 का कहर तो है, लेकिन लोगों को हमें भूख से भी बचाना है, और ये सरकार का दायित्व है कि सरकार लोगों को भूखे न मरने दे।
जी हाँ, बिल्कुल, भूख से भूख से बचाना होगा, सरकार का दायित्व है। जहाँ तक सरकार की बात है तो असम सरकार असम सरकार के वित्त विभाग और स्वास्थ्य विभाग के मंत्री एक एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, तो वहीं मुख्यमंत्री खुद ऊपरी असम से निचले असम का दौरा कर रहे हैं और कोरोना की कोरोना से लड़ने की जो उनकी तैयारी है उसका जायजा भी ले रहे हैं। लेकिन मंत्रिमंडल में और भी मंत्री है, अगर एक दो और मंत्री को छोड़ दे, जैसे राज्य के स्वास्थ्य मंत्री पीयूष हजारिका को छोड़ दे, दूसरे मंत्रियों मंत्रिमंडल के मंत्री जो है कहीं भी नज़र नहीं आ रहे हैं। इस वक्त सबसे ज़रूरी था कि आपका जो आपूर्ति विभाग के मंत्री है फणीभूषण चौधरी, विजय जी, फणीभूषण चौधरी कहीं नज़र नहीं आ रहे हैं। और जिस तरह से आपने, चूंकि आप भी खरीदारी करते हैं, सामा, सामग्रियों की कीमत मनमाना वसूला जा रहा है, लोग लाइन लगाने के बावजूद भी अधिक कीमत देने पर मजबूर है, क्यों?
ये उनका बनता है।
नहीं देखिए ऐसा है, मैं बात मैं बड़ा स्पष्ट बता, बात बता रहा हूँ कि समस्या देखिए अपनी जगह पे है, लेकिन ये जो आरोप लगाना, अभी ये आरोप का समय नहीं है। लेकिन जहाँ तक फणीभूषण नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ, फणीभूषण चौ नहीं फणीभूषण चौधरी जी ऐसा नहीं है कि इनएक्टिव है।
नहीं, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूँ गुप्ता जी, मैं आरोप नहीं लगा, मैं ये कह रहा हूँ कि लोगों तक पहुंचे, ये व्यवस्था करना उनका दायित्व है, उसके मंत्री हैं।
प्लीज़ मेरी मेरी बात को सुनिए ना, फणीभूषण चौधरी हमारे फूड एंड सिविल सप्लाईज मंत्री हैं और ऐसा नहीं है कि इनएक्टिव, वो हमेशा हर रात दिन बैठक कर रहे हैं।
जी हाँ, कंप्लीट।
और मैं आपको बताऊं कि मैं व्यक्तिगत हूं, इसलिए मैं ये बात बड़े दावे के साथ कह सकता हूं कि मेरी उनसे डेली वार्तालाप हो रही है। वह सुबह दोपहर शाम फ़ोन करके पूछते हैं कि भाई सप्लाई चेन कैसे मेंटेन किया जा सके। वो यहाँ तक चिंतित हैं कि राशन के अलावा
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि वो अभी
मैंने पंद्रह दिन उनको यही लग गया
मैं मैं मैं
पूछ रहे हैं, एक मिनट,
सोचने में।
नहीं मैं ये कहना चाह रहा था कि देखिए, मैं ये कहना चाह रहा था कि देखिए आज सप्लाई मिनिस्टर्स काम नहीं कर रहे हैं, ये आरोप में कहीं कोई दम नहीं है और ये तथ्यहीन है, क्योंकि ये तथ्य हमारे पास में है कि वो रात दिन काम कर रहे हैं।
एक मिनट,
मैं खुद डिप्टी कमिश्नर मेट्रो के साथ में बातचीत किया, फणीभूषण चौधरी के साथ में बात किया, राशन दुकानों में सप्लाई कैसे इंश्योर कराया जाए। इसके अलावा वो वहाँ यहाँ तक चिंतित है कि राशन से आगे जाकर के फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, जैसे आज बिस्किट है, बेबी फूड है, मिल्क्स हैं, मसालेज वगैरह हैं, ये भी लोगों को मिले, क्योंकि आज के डेट में ये भी बहुत ही आवश्यक है। अगर राशन कहीं नहीं है तो सूजी भी मिलने से लोग काम चला सकते हैं, उपमा बना सकते हैं। मसाले की बड़ी आवश्यकता है क्योंकि कोविड में लोग जो है मसाला ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। बिस्किट्स की आवश्यकता है, मिल्क फूड की आवश्यकता है, बेबी फ़ूड की आवश्यकता है, तो ये सारे चीज़ों पे भी उनकी नज़र है। अब सवाल ये पैदा होता है कि देखिए सरकार एक संस्था है, सरकार का एक बहुत बड़ा गेट है। मैंने पहले भी कहा, दोबारा भी इस बात को दोहरा रहा हूं कि ये बात हो सकती है कि कहीं ना कहीं कुछ कमी है, लेकिन हर व्यक्ति सजग हो, सतर्क हो और म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन और म्यूचुअल कोऑपरेशन से काम होगा। कहीं समन्वय का अभाव, हम आगे बढ़ के समन्वय स्थापित करें, कहीं सहयोग नहीं है, हम आगे बढ़ के सहयोग स्थापित करें। आज लोगों को राशन घर घर में पहुंचाना, जैसा कि झा जी ने कहा, मैं इनकी बातों से सहमत हूं। ये हमारा दायित्व बनता है कि हम लोगों को, लोग हमारे पास नहीं आ पाएँ। और हमने व्यक्तिगत रूप से मैं बता रहा हूं कि हमने देखा है जा जा करके कि लोग जब हम फूड्स ग्रेन लेके जाते हैं, एक जगह से आता है भाई साठ लोग हैं, भाई साठ लोग एक, एक जगह मत इकट्ठा करो, दूर दूर इकट्ठा करते हैं, तो भी जब साठ आप बांटना शुरू करते हैं तो एक के ऊपर एक लोग आ जाते हैं।
जी
मतलब इसका मतलब एक वातावरण में ऐसा हो गया है कि लोग सही, हमारा यह दायित्व बनता है कि लोगों को भूख मुक्त में, मैंने कहा लोभ मुक्त, भय मुक्त, तो अभी भूख मुक्त भी करने की आवश्यकता है और सबकी जिम्मेदारी है।
नहीं, आप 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 ये तो मान रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन में कहीं ना कहीं कमी तो है।
ये
ये फणीभूषण चौधरी की बात इसलिए आ रही है कि आज तक सिर्फ गुवाहाटी महानगर की बात कर ले तो गली गली में लोग परेशान हैं। आज उलूबारी इलाके की बात कर रहा हूँ मैं, वहाँ पे सब्जी की गाड़ी आई थी और जित, जितना सब्जी नहीं आया था उससे अधिक वहाँ पे फोर्स था। लोगों को लंबी कतार में और कई लोगों को बिना वजह से डंडे भी पड़े वहाँ पे। तो कोऑर्डिनेशन की कमी तो हो रही है।
नहीं, कोऑर्डिनेशन देखिए मैं बताऊं विशेष हम्म हम्म।
और एक एक विजय जी एक बात मैं बता रहा हूँ, क्योंकि चूंकि सब चीज़ें बंद है तो मूवमेंट नहीं है, इसकी वजह से खाद्य सामग्रियों की थोड़ी मुश्किल तो होगी, ये सभी मानते हैं। लेकिन आप देखिए पूरे ASSAM में होटल्स बंद है, मिठाई की दुकानें बंद है, जितना दूध उत्पन्न होता था वो गोपालक जो है दूध फेंक रहे हैं आज। उनको वो बार बार ये अपील कर रहे हैं कि कम से कम हमारी इसकी व्यवस्था तो करे। आ, आ, ऐसा तो नहीं है कि दूध लो दूध की लोगों को ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पौष्टिक आहार होता है और दूध से अलग अलग सामग्रियाँ भी बनाई जाती है। DIBRUGARH DIBRUGARH से RIPUNJOY DAS ने गौपालकों से बात की थी और जो उन्हें किसानों और गौपालकों को सहायता की बात सहायता की बात कही जा रही थी, आ, क्या कह रहे हैं गौपालक, आपको दिखाते हैं एक बार।
মানে আমাৰ কোনো সুবিধা নোপোৱাৰ দৰৱ বা ফাৰ্মাচী খোলা নাই বা আৰু দৰৱ চৰৱ আনিব পোৱা নাই কাৰণেহে পোৱালিটো মৰিব লগা হ'ল। যদি দৰৱ পানী পোৱা হ'লে পোৱালিটো নমৰিলেহেঁতেন বুলি ভাৱ হয়। গৰুটো গৰুটো হিচাপ কৰি প্ৰত্যেক ঘৰতে দহটা পোন্ধৰটা বাৰটা বিছটা তেনেকৈও আছে। কাৰোবাৰ চল্লিছ পঞ্চাছটাও আছে। ম'হৰ ম'হ আছে কিছুমান আশীটা কাৰোবাৰ নব্বৈটা কাৰোবাৰ পোন্ধৰটা কাৰোবাৰ এশও আছে। ত্ৰিছটা পঁয়ত্ৰিছটামান ত্ৰিছ লকডাউন হোৱাৰ পৰা আমি এতিয়া যিটো ম'হক প্ৰত্যেক দিনে ৰাতিপুৱা গধূলি নিমখ দিওঁ যিটো বস্তা নিমখ পাকেট আহে সেই নিমখটো পোৱা নাই আৰু দোকানত দোকানৰ পৰা কিনি আনো বাৰু সেইটো পোৱা নাই।
সেইটো কাৰণে অসুবিধা। আৰু যিবোৰ পোৱালি বা ডাঙৰ ম'হৰ কাৰণে দৰৱ পানী ফাৰ্মাচীৰ পৰা অনা হয় সেইবোৰ পোৱা নাই। গ'লেও এতিয়া ধৰি লওক ফাৰ্মাচী খোলা থাকিলেও যাব নিদিয়ে, পুলিচে মাৰপিট কৰে, তেনেকুৱা অসুবিধা বা আমি অলপ অসুবিধাৰ সন্মুখীন হৈছে। আৰু গাখীৰটো মানে ডেইলি যিমানটো আমাৰ চল্লিছ পঞ্চাছ লিটাৰ ওলোৱা হয় তাৰ সেইটো এতিয়া আমি চলাব পৰা নাই লকডাউনৰ পৰা, আৰু গাখীৰ খীৰোৱা নাই আৰু তেনেকুৱা পৰা দিছোঁ, কিন্তু এতিয়ালৈকে কোনো চৰকাৰৰ পৰা দিয়া নাই বা ভেটেৰিনাৰী বিভাগৰ পৰাও অহা নাই, খা খবৰ এটা লোৱা নাই, কেনেকুৱা বা কি হৈছে সেইবিলাক একো শুনিছোঁ কিন্তু অহা নাই কোনো।
विजय जी, ये सिर्फ गौपालों का कहीं नहीं, जो खेतीहर है, सब्जी उगाते हैं, नग, नग, नकदी फसल होता है ये, खेतों में ही सड़ रहे हैं। DIBRUGARH से ही ऐसे तस्वीरें आई थी, हम बाद में दिखाएंगे आपको। आ, कम से कम इस वक्त चूंकि सरकार को मालूम है कि कितने किसान हैं, कितने पशुपालक हैं, उनको उनकी क्या ज़रूरतें हैं। पंद्रह दिन हो गए हैं और इसी तरह चला तो बहुत बड़ा भारी आर्थिक नुकसान की ओर हम बढ़ ही रहे हैं और छोटे-छोटे किसानों को तो बहुत मुश्किल हो जाएगी।
ये आर्थिक नुकसान की तो बात हम बाद में सोचेंगे, वो तो जो हो रही है होने दीजिए, लेकिन अभी जो ये विषय उठा है ना कि गाय का और कृषकों के जो फसल हैं, जो खेतों के अंदर में जो फसल है और जो गाय आज देखिए जैसे जानवर हमारे हैं, जानवरों को भी कैटल फीड की आवश्यकता है, कैटल फीड की भी सप्लाई सही तरीके से हो, दुकानें खुलें, उनके भी गाय को जो आज वेटनरी डॉक्टर्स और वेटनरी मेडिसिन्स जो पशुओं के लिए भी जो आहार के अलावा दवाओं की उपलब्धता भी हमें सुनिश्चित करनी पड़ेगी।
जी। जी। जी।
और हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर अतुल वोरा ने दो दिन पहले ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए सारी बातों को बड़ा उन्होंने बड़ी सुंदर तरीके से कहा कि भाई अगर खेतों में कहीं कोई फसल है तो वह मार्केट में आवे, क्योंकि लोगों के पास में आज सब्जियों के अभाव है, सब्जी के लिए क्राई कर रहे हैं और वहाँ हमारे खेतों में फसल है, तो इसके बीच में ये जो कम्युनिकेशंस है या जो हमारा सप्लाई चैन है उसको किस तरीके से हम रिस्टोर करें, मेंटेन करें, उसके अंदर में उसको करने की व्यवस्था की जा रही है और निश्चित रूप से एक या दो दिन के अंदर में स्थिति सामान्य होने लगेगी।
सड़ रहे हैं।
और दूसरी बात <clears throat> ये जो मतलब मैं पहले भी दोबारा इस बात को कहना चाह रहा हूँ कि देखिए बहुत बड़ी संस्था है, आज पुलिस पुलिस के ऊपर में भी डंडा मार रहे हैं। स्वाभाविक रूप से क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति नहीं मानता है तो पुलिस मजबूर होकर के डंडा भी मारती है, किंतु साथ साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि डंडा मारने से भी समस्या का समाधान नहीं होगा।
जी हाँ।
उसके लिए हमें कहीं ना कहीं संवेदनशील होकर के चीज़ों को समझाना, हम कैंपेन कर रहे हैं, कम, हमारी कैंपेन चल रही है। आज देख रहे हैं कि टीवी के अंदर में आज आप मीडिया भी कहिए, हमारे नेता कहिए, अभिनेता कहिए, सभी लोग एक कैंपेन कर रहे हैं कि भाई सोशल डिस्टेंसिंग आप मेंटेन करिए।
जी। जी।
उसके बावजूद भी सोशल डिस्टेंसिंग जिस तरीके से मेंटेन होनी चाहिए, ये हम खुद प्रत्यक्षदर्शी हैं कि हम लोग जब रिलीफ देने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ हम लोगों की समस्या से रूबरू होना पड़ता है और हमको बंद कर देना पड़ता है कि हम नहीं देंगे। लोग हमारे पास राशन है, लोग मांग रहे हैं, हम सिर्फ इसलिए नहीं दे पा रहे हैं कि वहाँ सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं हो रहा। अब ये, ये कौन संभालेगा? पुलिस। अब पुलिस कहाँ कहाँ लगाएंगे, कितने कितने लगाएंगे? लोग अगर थोड़ा कोऑपरेट करें तो मैं कहता हूँ कि शासन, प्रशासन, पुलिस, सरकार सभी जो है अपने कामों को सही तरीके से कर सकेगी। मैं दोबारा आह्वान करूंगा सभी से, हमारे मित्र दल, मित्र दल मित्र हैं हमारे, और आज के डेट में सभी मित्र दल हैं।
जी।
यहाँ कोई न कांग्रेस है, न कोई बीजेपी है, न कोई एजेपी है। अभी तो कोई राजनीति का समय ही नहीं है, अभी समय है सिर्फ सहयोग का।
बिल्कुल नहीं है।
तो ये भी आगे बढ़ करके हमें कहीं कोई दिक्कत है हमें बताएं।
शायद इसीलिए शायद इसीलिए प्रधानमंत्री ने सभी दलों सभी दलों के साथ सर्वदलीय बैठक की और सभी दलों से उन्होंने सुझाव भी मांगे हैं और सुझाव आए भी हैं। रमन जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं बहुत देर से।
हाँ, नहीं, मैं वही कहूँगा कि अभी देखिए, आज सरकार का 21 दिन का जो लॉकडाउन था तकरीबन उसमें 75 परसेंट खत्म हो गया, 25 परसेंट दिन और बचे हैं।
जी।
सरकार अभी तक यह निर्णय नहीं कर पा रही कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। <clears throat> अभी तक सरकार चेन बनाने में लगी है कि चेन कैसे बने, <clears throat> जबकि सरकार की इच्छा शक्ति होनी चाहिए। सरकार के पास सारी सुविधा है, अगर सरकार चाहे तो जो किसान जिनके सब्जी खेतों में जो फसल बर्बाद हो रहा है उसे एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड के जरिए खरीद कर बाजार तक पहुंचाया जा सकता है। एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड का अपना शेड है गांव से लेकर शहर तक, वहां उसको लाया जा सकता है और किसानों को राहत दिया जा सकता है और इसके लिए सरकार पैकेज दे सकती है। <clears throat> दूसरी तरह आपने दिखाया कि पशुपालक जो हैं, जो गाय का दूध हो या भैंस का दूध, मैंने देखा वहाँ लोग परेशान हैं, सही है, लॉकडाउन है, वो निकल नहीं पा रहे हैं। उनका कैटल फीड के लिए अभी गुप्ता जी ने कहा कि हम चाहते हैं कि दें, पंद्रह दिन हो गया, जल्द कीजिए ताकि इसका असर अब दिखने लगेगा। दूसरी चीज़ है कि आपके पास एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, पूरबी डायरी।
जी।
सरकार चाहे तो पूरबी डायरी के <clears throat> जरिए गांव से लेकर शहरों तक का जो पशुपालक है उसके दूध खरीद कर उसका प्रोसेसिंग कर सकते हैं। अगर आप लोगों तक अभी दूध नहीं पहुंचा पा रहे हैं तो उसके प्रोसेसिंग करके और भी जो दूध से प्रोडक्ट जो बन रहा है, पनीर है, क्रीम है, घी है, ऐसे बहुत सारा चीज़ पूरबी डायरी बनाता है, आप उसे बनवा सकते हैं। लेकिन इसके लिए सरकार को इच्छा शक्ति होना चाहिए।
नहीं, मैं इसे कुछ बताऊंगा।
फंड नहीं, नहीं, पूरबी डायरी अभी इसमें कहीं भी आपका मुझे नहीं लगता कि वो एक्टिव है। लोगों से गाय लोग दूध फेंक रहे हैं। <clears throat> अगर जो भी किसान हैं, जो पशुपालक हैं, उनके अगर उनका अगर नुकसान होगा तो इसका असर पड़ेगा आने वाला दिन पे। वो गाय बेचेंगे वो या उनका पशु आहार के बिना मर जाएगा। तो हमें इंसान के साथ जीवों का भी ख्याल रखना है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आप सरकारी पक्ष हैं तो सरकार की जो मेरिट है अच्छी बात है, सरकार को करना चाहिए, और जो डिमेरिट है उसे दिखाना हमारा कर्तव्य है। <clears throat> हम आपसे बता रहे हैं कि सरकार को करना चाहिए, पूरबी डायरी के जरिए या पशुपालन विभाग के जरिए लोगों तक पहुंचा जाए। आज मेडिसिन के बिना उन्होंने कहा कि गाय का बच्चा मर गया या भैंस का बच्चा मर गया, उसको इलाज होना चाहिए गाय पशु का भी, ताकि ये हमारा पशुधन है, इसका भी इकोनॉमी पे असर पड़ता है और लोगों के आर्थिक जीवन पे पड़ता है, आम लोगों का, उसका भी ख्याल रखिए। और देखिए एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड को भी हम
देखिए,
रमन जी,
एक्टिव करवाइए।
रमन जी, आप जो बात कह रहे हैं सब अच्छी बातें कर रहे हैं, लेकिन आप देखिए प्रैक्टिकल, आप सरकार को कह रहे हैं कि सरकार के पास में इच्छा शक्ति नहीं, इच्छा शक्ति सरकार के पास में और दृढ़ इच्छा शक्ति है कि हम लोगों की सेवा करें, नहीं दिखाई देगी।
जो दिखाई नहीं दे रही है, है लेकिन जमीन पर हकीकत में दिखाई नहीं दे रही है।
अब आप, आप बातों को, आप बातों को सुनिए, खाली सरकार की इच्छा नहीं है, सरकार कर नहीं रही है। मैं आपको बताता हूँ, आज आपने कहा एग्रीकल्चर फील्ड में, आज आपने कहा वेटनरी मेडिसिन की, आपने कहा दूध की, आप कह रहे हैं राशन की, आप कह रहे हैं दवाइयों की।
आपके पास व्यवस्था है, हर चीज के हर चीज के अलग अलग डिपार्टमेंट है।
अरे मेरी बात सुनिए, वेजिटेबल की मैं बात तो कहने दीजिए, उसके बाद बोलिएगा। वेजिटेबल्स की, अब इतने यहीं पे 10 आइटम हो गए, दसों आइटमों का अलग-अलग जगह से सप्लाई चेन को मेंटेन करने के लिए साधन चाहिए। साधन क्या? ट्रांसपोर्टेशन, गाड़ियाँ चाहिए, और सिर्फ गाड़ियाँ ऐसे नहीं चलेगी, उसके वजह ड्राइवर चाहिए, एम्प्लाई चाहिए, लोडिंग अनलोडिंग के लिए लेबर चाहिए, एम्प्लाई चाहिए, और इस सारी चीज़ों को एक साथ में अचानक लॉकडाउन में हम हैं और हर व्यक्ति भयभीत है। मैं आपको बता दूं, हर आदमी कोई भी नहीं चाहता है वो कि हम कोरोना को आमंत्रण करें और कोरोना आकर के हमको लगे और हम फैलाएं। अपने आप को बचा करके लोग काम नहीं करना चाहते आज के डेट में। बात बता देता हूं, हमारे भी इंप्लाइज हैं, हमारे पास में 60 इंप्लाई हैं, 3 इंप्लाइज से हम काम करवा रहे हैं हम, जबकि हमको सब कुछ करने की हमारी इच्छा है, हम आगे जा रहे हैं, खुद हम पैक करते हैं सामान को और हम लेके जाके देते हैं। सवाल यह है कि ये जो वातावरण है, इस वातावरण के अंदर में सुचारू व्यवस्था करने के लिए हमारे सामने एक चैलेंज है। ये आप मानिए कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है। आपकी सरकार रहती तो आपके
जी हाँ, जी।
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि चैलेंज नहीं है,
सामने भी चैलेंज रहता। चैलेंज है।
जी हाँ, बिल्कुल चैलेंज,
अब इस चैलेंज को मुकाबला करने के लिए, चैलेंज को मुकाबला करने के लिए
लेकिन उस चैलेंज के लिए आपके पास डिपार्टमेंट है,
चैलेंज तो है।
phase wise, phase wise, phase wise,
जी हाँ, phase वाइज करना होगा,
हर चीज के लिए आपके पास डिपार्टमेंट है।
phase wise आपने पहले कही इच्छा शक्ति, इच्छा शक्ति हमारी है, फेज वाइज हमको काम करना पड़ेगा, वन आफ्टर अनदर।
लेकिन जी हाँ बिल्कुल इच्छा शक्ति है, फेज वाइज करना पड़ेगा, फेज वाइज करना पड़ेगा, लेकिन 15 दिन निकल चुके हैं और प्रधानमंत्री ने जो आज इशारे किए हैं, ऐसा लगता है कि लॉकडाउन और भी आगे एक्सटेंड होगा।
अभी health, health is the prima, health is the primary.
और ये जो समस्याएँ हमने दिखाया, राशन की समस्या हो, किसानों की समस्या हो, गौपालों की हो, गौपालकों की समस्या हो, सही समय पर अगर एक, एक मैकेनिज्म तैयार नहीं किया जाता है तो आने वाले दिनों में विकट संकट उत्पन्न हो सकता है। अ, दर्शकों के लिए हमारा फ़ोन लाइन अभी खुल जाएगा। हमारे साथ विजय गुप्ता जी भाजपा के उपाध्यक्ष है, रमन जी है और भी रिपोर्टर्स हमारे साथ जुड़ेंगे। क्या सरकार की जो पहल है रही है अब तक, आप उससे खुश हैं? और सबसे बड़ी बात, क्या आपको लगता है कि PM fund, PM care fund में या मुख्यमंत्री राहत कोष में आपको, आपको सहयोग करना चाहिए? इस पर चर्चा करेंगे। उससे पहले एक ब्रेक के लिए रुकेंगे। ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं लॉकडाउन का, लॉकडाउन का 15वां दिन है, 14 दिन बीत चुके हैं। गरीब लोगों की परेशानियां धीरे-धीरे बढ़ रही है और राशन की जो किल्लत हो रही है, किल्लत तो नहीं करेंगे, नहीं कहेंगे, उनके पास सही समय पर सही लोगों द्वारा सही तरीके से नहीं पहुंचाया जा रहा है। कहीं ना कहीं सरकारी तंत्र जो है इसमें विफल हो रही है। अ, इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल हम, अ, फिलहाल हम विक्रम, BIKRAM SARKAR की, के साथ जुड़ेंगे जो SILCHAR से, SILCHAR से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। विक्रम, थोड़ी अभी वहाँ पे मुख्यमंत्री मौजूद है, तो किस तरह की कार्रवाई चल रही है, क्या सूचना है आपके पास?
हाँ रंजीत, आज पंद्रहवां दिन है लॉकडाउन का और इस आज ही के दिन आ, हमारे जो राज्य के मुख्यमंत्री हैं SARBANANDA SONOWAL जी यहाँ पे आए थे बराक के दौरे पे। वो पहले करीमगंज गए, वहाँ पे जो मेडिकल फैसिलिटीज है, एडमिनिस्ट्रेशन से एमएलए हैं, उनसे उन्होंने बातचीत की। उसके बाद वो हाइलाकांदी गए, उसके बाद वो SILCHAR आए। SILCHAR में उन्होंने आके यहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स है, एमएलएज हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनसे उन लोगों ने सीएम ने बातचीत की। उसके बाद वो नीचे आके जितने धर्म के गुरु हैं, जितने भी इस्लामिक कह लीजिए, हिंदू, क्रिश्चियन, सिख, जितने भी धर्म गुरु हैं, उन लोगों से उनने विनती की कि अपने अपने क्षेत्र में जाए और लोगों से ये अपील करे कि एक सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखे, घर पे रहें और सरकार तत्पर है उनकी जो भी जरूरतें हैं उन्हें पूरा करने के लिए। उसके बाद मीडिया के जब वो संबोधित कर रहे थे तब उन्होंने कहा कि सरकार पुरजोर कोशिश कर रही है हर एक इंसान के लिए जो भी चीज जरूरी बन पड़ेगा उनके लिए करने के लिए। तो रंजीत, यहाँ पे हमारे साथ बराक वैली से जो कछार से एक रिप्रेजेंटेटिव है, जो बोरखोला के एमएलए हैं, उनसे हम डायरेक्टली जुड़ जाएँगे यहाँ पे। वो है बोरखोला के एमएलए किशोर नाथ जी। सो, हम उनसे पूछेंगे सर, जैसे अभी आज पंद्रहवां दिन है और सीएम जो है SARBANANDA SONOWAL जी वो यहाँ पे आए थे, पंद्रह दिन चल रहा है, लोगों में आपको लगता नहीं है कि जो गरीब लोग हैं, गरीब तबके के लोग हैं, उनको भी तकलीफ हो रही है खा, खाद्य प्रदान होने में, या कैसा हम लोग के पास अभी कमोडिटीज स्टॉक में है?
नहीं, आपने जो पूछे अभी आज पंद्रहवा दिन चल रहे हैं। सबसे पहले तो हमारा माननीय मुख्यमंत्री महोदय को मैं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने सारा ASSAM भ्रमण कर रहे हैं ये महामारी का समय। और आज के दिन में हमारा बराक वैली का तीन डिस्ट्रिक्ट में गए, करीमगंज, हैलाकंदी एंड कछार। कछार में हमारे साथ में बैठे डीसी ऑफिस में हमारा कुछ मीटिंग हुए, उसमें सारे बहुत सारे डिपार्टमेंट थे, उसमें पावर डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट।
विक्रम के साथ हमारा तकनीकी गड़बड़ी के चलते संपर्क कट रहा है, हम उनसे फिर जुड़ेंगे। उनके साथ किशोर नाथ है, बोरखला के एमएलए, और वो बता रहे थे कि मीटिंग में क्या-क्या फैसले लिए गए। विजय जी, हम उनसे जुड़ेंगे विक्रम से। पंद्रह दिन हो चुके हैं और स्वास्थ्य मंत्री जो है और स्वास्थ्य विभाग पूरे ASSAM में जिस तरह से काम कर रही है, विपक्ष को भी उनकी तारीफ करनी पड़ रही है, अच्छे काम की तारीफ सभी करते हैं, आप ऐसा कह सकते हैं। लेकिन और भी तो विभाग है, आप, मैं फिर वही आता हूँ कि आपूर्ति विभाग, क्या आपूर्ति विभाग की ओर से क्यों अभी तक ठोस कदम नहीं उठाए गए? मुख्यमंत्री दौरा करें, मुख्यमंत्री जिला स्तर पर प्रशासनिक अधिकारियों को ये दिशा निर्देश दिशा निर्देश दे रहे हैं कि सभी जो गरीबों के लिए खाना की खाना की व्यवस्था या राशन की व्यवस्था हो, दवा दारू की व्यवस्था हो, वो सब ठीक सही ढंग से करे, लेकिन आपूर्ति विभाग कहीं ना कहीं फेल हो रहा है और पंद्रह दिन बीत चुके हैं। मैं और बताना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री ने हमारा ये इशारा भी कर दिया है कि लॉकडाउन आगे बढ़ेगा, तो इसको कैसे सॉर्ट आउट किया जा सकता है, संक्षेप में बताइए।
देखिए, सॉर्ट आउट करने का तरीका तो देखिए मैं पहले बताया कि हमको सभी लोगों को अपने अपने दायित्वों का निर्वाह करना चाहिए, वो सरकारी हो या गैर सरकारी संस्था है।
जी।
अब यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात आ रही है कि जैसा कि आपने भी कहा, मीडिया में भी बातें आ रही हैं कि सही जगह पे सही तरीके से चीज़ें पहुँच नहीं पा रही हैं।
जी।
मेरा आह्वान ये रहेगा कि जो भी गैर सरकारी संस्थाएं हैं, एन जी ओज़ हैं, और जो those who are the expert in the distributions business, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन एक ऐसा चीज़ है जिसके लिए कि आपको ट्रांसपोर्ट चाहिए, ड्राइवर चाहिए और जो है लोडिंग अनलोडिंग के जो है एक्सपर्ट्स लेबर भी चाहिए, वो जल्दी जल्दी डिलीवरी करके हर चीज़ किया जाए।
जी। जी। जी।
तो ऐसी ढेर कई संस्थाएं हैं और एसोसिएशंस भी हैं, तो उन सारे उन सारे एसोसिएशन और संस्थाओं के साथ में सरकार निश्चित रूप से संपर्क करके ये जो व्यवस्था है, आज राशन की सप्लाई हो, सब्जियों की सप्लाई हो, कैटल फीड की सप्लाई हो, दवाइयों की सप्लाई हो, क्योंकि लोगों को अब हम एक जगह बुलाते हैं तो भी समस्या होती है, क्योंकि देखिए अब इसमें कहाँ कंट्राडिक्शंस होता है कि एक जगह लॉकडाउन है, घर से बाहर नहीं निकलना है, दूसरी जगह हम लोगों को बुला रहे हैं या वो जाके घर में दे रहे हैं, तो तीनों ही चीज़ में हम देखें तो एक कंट्राडिक्टरी फेजेस डेवलप हो रहे हैं।
जी। जी।
तो इन सारी चीज़ों let us maintain a balance, phase wise ही करना पड़ेगा।
जी।
जो बहुत ही जो है टॉप प्रायोरिटी की चीज़ें हैं उसको पहले पहुंचाएं, उसके बाद से लेस प्रायोरिटी की चीज़ें पहुंचाएं, या उसको डिवीजन करके एरिया वाइज करके कुछ निश्चित रूप से आप आपकी बातों से मैं थोड़ी मेरे को भी लग रही है कि let us develop such a mechanism and system जिससे कि हम बैलेंस, क्योंकि लॉकडाउन को भी हम मेंटेन कर सकें और उसके साथ साथ सप्लाई चेन भी हमारा जो है एकदम दुरुस्त हो, ताकि कहीं किसी से किसी को भी कोई असुविधा ना हो।
जी। जी। जी।
तो जो गैर सरकारी संस्थाएं हैं, गैर सरकारी संस्थाएं मतलब जो ऐसे नाम की संस्थाएं नहीं, जो एक्चुअल में those who are the expert in the distribution system, तो उनके माध्यम से भी अगर ये करवाया जाए तो मेरे को लगता है कि इसमें सुविधा होगी।
जी, जी। जी।
और अगेन दोबारा मैं कहना चाहूँगा कि इट्स द, ये जो सिचुएशंस है, इस सिचुएशन में सभी लोग सभी लोग आगे बढ़ कर के आए और अपना सहयोग कितना दे सकते हो दें।
जी हाँ, मैं जी हाँ, सहयोग देना होगा। मैं एक बार फिर विक्रम से जुड़ना चाहूँगा। बरखोला के विधायक किशोर नाथ उनके साथ जुड़े हुए हैं। विक्रम, कुछ किशोर नाथ कुछ कह रहे थे, क्या आप हमें एक बार फिर उनके साथ जुड़ सकते हैं?
विक्रम से हम जुड़ने की कोशिश करेंगे। रमन जी, विजय विजय जी का कहना है कि एनजीओज जो सही मायने में काम करते हैं, ऐसे एनजीओज को आगे आना चाहिए और अगर वो आगे आते हैं और एक जैसा आपने बताया कि डिस्ट्रीब्यूशन का अपना एक सिस्टम होता है, उसके तहत वो कलेक्ट कर सकते हैं, किसानों से फसल कलेक्ट कर सकते हैं, सरकारी राशन वगैरह भी अपने लेके बांट सकते हैं और कई एनजीओज भोजन वगैरह करा रही है। हालांकि लॉकडाउन की धज्जियां उड़ रही है, इसमें कोई बात दो राय नहीं है, लेकिन लोगों को दो ऐसे गरीब लोगों को दो वक्त की भोजन भी मिल रहा है, इसको भी ध्यान में रखना होगा। लेकिन लेकिन अभी सीएम रिलीफ फंड हो या प्रधानमंत्री राहत कोष हो, उसमें बहुत सारे लोग पैसे दे रहे हैं, कम या ज़्यादा की बात नहीं करेंगे। तो ऐसे लोग सही है, अब देना चाहिए, लेकिन <coughs> आप जो अमाउंट देते हैं उसका सीधे भी तो इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि सीएम फंड में या पीएम फंड में जाएगा वो, फिर उसको रिलीज होने में एक सरकारी प्रोसेस, और सरकारी प्रोसेस हम समझते हैं पंद्रह दिन बीत चुके हैं। क्या आप इसको ऐसा हो सकता है कि सीधे पीएम फंड में भी दे, लेकिन एक पार्ट वो सीधे खर्च भी करें प्रशासन प्रशासन के अनुमति के साथ?
देखिए अभी देखिए अभी ऐसा हो भी रहा है कि बहुत सारे जो निजी संस्थाएं हैं वो अपने मानवता के आधार पे या अपने आस्था के आधार पे <clears throat> जो आप मान लीजिए कि वो लोगों तक खाना पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। कुछ फिर भी यह क्या है कि शहर के आसपास ही हो रहा है, दूर दराज इलाकों में, और अभी भी जो शहर के बाहरी इलाके हैं वहाँ तक ये चीज़ नहीं पहुँच रही है। और गुप्ता जी सरकारी सिस्टम के अंदर हैं <clears throat> तो वो भी अब मान रहे हैं कि सरकार की जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो पूर्ण रूप से जिस तरह से उसे काम करना चाहिए था कर नहीं पा रही है, क्योंकि अब लॉकडाउन भी है, निजी संस्थाएं बाहर ज़्यादा निकल भी नहीं सकती हैं क्योंकि उनको सरकार का परमिशन चाहिए। बिना आप आदेश के, जिला प्रशासन के आदेश के, सरकार के आदेश के अगर आप सड़क पर उतरोगे तो फिर आपको पुलिस लाठी मारेगी। <clears throat> तो ऐसे संस्थाओं को चिन्हित करके उन्हें सरकारी अनुदान अगर सरकार दे सकती है तो बढ़िया है, या वे संस्थाएं खुद भी लोगों के सहयोग से जो लोगों तक पहुंचाए, इसका मैं आह्वान करूंगा और लोगों से कहूंगा कि ऐसा करें, लेकिन सही मायने में करें, दिखावे के लिए नहीं करें।
जी हाँ बिल्कुल, मैं आपको फिर रोकना चाहूँगा।
हाँ।
बोरखोला के विधायक किशोरनाथ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विक्रम, किशोरनाथ ने की अभी सीएम के साथ थोड़ी देर पहले बैठक हुई थी प्रशासनिक अधिकारियों के साथ, क्या कह रहे हैं वो, सुनना चाहेंगे हमारे दर्शक।
हम्म। हाँ, आ, आप क्या कह रहे थे आज आप लोगों के साथ जो मीटिंग हुई?
हाँ, उसमें हमारे आज मीटिंग में कई सारे डिपार्टमेंट थे, ये food and civil supply department, power department, साथ में और हेल्थ डिपार्टमेंट, कई सारे डिपार्टमेंट था। तो सीएम सर ने सब डिपार्टमेंट के साथ में बात की है और उनसे पूछे कि हर एक सेक्टर में पूछा गया है, हर एक सेक्टर में हर चीज़ सही है। जैसे मेडिकल में हमारा यहाँ पे मेडिकल टीम में पूछा गया था, जैसे हमारा बराक वैली में तीन डिस्ट्रिक्ट में से कोरोना वायरस पॉजिटिव मिला, उनके बारे में पूछताछ किया गया है। काफ़ी लोग यहाँ क्वारंटाइन में है, जो लोग क्वारंटाइन में है उन लोग के लिए यहाँ रहने का व्यवस्था, खाने पीने का व्यवस्था वो बहुत अच्छा है। जो लोग है वो हम उन लोगों ने खुद बताया है और हम लोग खुद देखा है कि वहाँ पे खाने पीने का व्यवस्था जो है काफ़ी सारा अच्छा व्यवस्था है। साथ में मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो लोग अभी जो आ, ये पॉजिटिव में जो लोग है अभी कोरोना पॉजिटिव में जो तीन लोग है, उनका साथ में उनका कांटेक्ट में जो लोग आए हैं, जो लोग उनका कांटेक्ट में उनका रिलेटिव हो, उनका दोस्त हो, उनका फ्रेंड सर्कल हो, कोई भी उनका जो कांटेक्ट में आए हैं, तो आप सबसे हमारा निवेदन है कि आप लोग आप खुद अपने आप को आप डॉक्टर का पास में ले जाइए, चेकअप कराइए, और ताकि आप, आप भी सही रहे, आपका फैमिली भी सही रहे, हम सब सही रहे।
विक्रम विक्रम इनसे पूछिए, आप आप किशोर नाथ से पूछिए कि मेडिकल टीम जितना काम कर रही है वो सबके नज़र में है, स्वास्थ्य विभाग बहुत अच्छा कर रही है। आप गरीब लोगों के लिए गरीब लोगों के लिए सरकारी राशन की जो व्यवस्था है वो उनके इलाके में बरखोला में कैसी स्थिति है गरीब लोगों को राशन पहुंचाने के क्षेत्र में?
तो इसी में हमारा सबका लिए भलाई है, क्योंकि कोरोना वायरस ऐसा वायरस है जो कुछ देर पहले हमारा कि ये वायरस
स्वास्थ्य विभाग के बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि सब सबको दिख ही रहा है ये।
तो इसीलिए आप लोग ये इसी चीज से बच के रहना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है।
ठीक है सर, आ, सबसे इम्पोर्टेंट बात है, हम सब पूरा देश देख रहा है कि जो स्वास्थ्य कर्मी है, जो स्वास्थ्य विभाग है, वो बहुत अच्छे से काम कर रही है। पकड़ ले अभी आपका जो क्षेत्र है या बराक घाटी का क्षेत्र है, जो गरीब लोग हैं, जो खाने पीने के मामले में वो लोग जूझ रहे हैं, आप लोग क्या सुविधा उन लोगों को देंगी?
हाँ, अभी तो अभी पंद्रह दिन जैसे हमारा हो गया है, हमारा यहाँ हम जैसे कि मैं अपने तरफ से मैं हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, सरकार की तरफ से हर हर सुविधा दिया जा रहा है।
क्या हर पूरे एकदम आखिरी एंड तक आदमी को मिल रहा है खाना?
बिल्कुल, अभी तक तो हम लोगों ने पूरा GP GP group group wise हम लोग कर लिया है। जैसे हमारे एक जीपी में दस ग्रुप होते हैं, तो दस ग्रुप का दस मेंबर को इसमें लगा दिया, दस मेंबर ने वहाँ चुन चुन के ला रहे हैं जो सही में बीपीएल लेवल में है, सही में जिसका तकलीफ है, ये लॉकडाउन का कारण में जिनका तकलीफ हुआ उन लोगों को चुन चुन के हमें उन तक राशन पहुंचा दे रहा है। काफी लोग हैं जिसके पास में अच्छा खासा है तो उनको राशन का जरूरत नहीं है।
लेकिन सर हमारे पास ऐसा भी इंफॉर्मेशन है, हम जहाँ पे पूरे बराक घाटी में घूम घूम कर देख रहे थे, हम एक चीज आपसे पूछना चाहते हैं, आप लोग क्या ऐसी कोई व्यवस्था नहीं कर सकते जब इलेक्शन होता है हर एक बीट मेंबर घर घर जाके आदमी को स्लिप बांटता है, क्या ऐसा कोई सिस्टम नहीं होगा कि बिना उनको बुलाए सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन किए बिना घर घर जाके पहुंचा के दे सके?
आज के दिन में जो है, आज आज सुबह आज सुबह हमारा कुमारपाड़ा जीपी है, उसमें आप देख सकते हैं कि हम लोग वहां से शुरुआत की है करके हमारा जो हमारा पार्टी का जो कार्यकर्ता लोग है सब लोग।
तो विक्रम हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया। और किशोर नाथ ने कहा कि ग्राम पंचायत स्तर पर 10-10 लोगों का ग्रुप बनाया गया है, एक ग्रुप में 10 लोग रहते हैं, लोगों तक खाद्य सामग्री पहुंचाई जा रही है। इसकी पड़ताल करना भी आपकी, आपका ही दायित्व होगा। शरद चंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं इम्फाल से। शरद, लॉकडाउन का 15वां दिन है और कोरोना पॉजिटिव को लेकर कैसा माहौल है वहाँ पे? सरकारी, सरकार की ओर से तो बहुत व्यवस्थाएं की गई है, क्या कहेंगे?
हाँ, लॉकडाउन यहाँ भी बिल्कुल लॉकडाउन अभी सभी लोग मान के चल रहे हैं। सरकार ने जैसे दो दिन पहले लॉकडाउन मैंने पहले भी बताया था कि हफ्ते में तीन बार ज़रूरत चीज़ों खरीदने के लिए लोगों को जब समय दिया जाता है, लेकिन दो दिन से वो भी बंद कर दिया गया। हालांकि लॉकडाउन जो है पूरी तरह मतलब शामिल पूरी तरह लागू हो MANIPUR में, सब लोग उसी का भी मान के अभी चल रहा है। हालांकि एसेंशियल सर्विस में जो जितने भी जुड़े हैं उनका काम पर निकलना और वही वही जारी है, वरना लॉकडाउन बिल्कुल सही तरीके से।
जी हाँ, एसेंशियल सर्विस से जुड़े लोग निकल रहे हैं। मैं आपको रोक के दूसरा सवाल करना चाहूँगा शरद।
हाँ,
शरद, ASSAM में ऐसा नज़ारा हम देख रहे हैं कि किसान का जो फसल है, वेजिटेबल्स है, वो, वो पैडी फील्ड में ही ख़राब हो रहा है और गौ पालकों का दूध जो है, दूध भी ख़राब हो रहा है, उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहा है। हमारे यहाँ पे अभी तो जो, जो गवर्नमेंट सरकार का मैकेनिज्म है कहीं ना कहीं फेल हुआ है। आपके वहाँ की क्या स्थिति है? किसानों का जो फसल है उसको लेके या साग सब्जी का उत्पादन है, क्या वो मार्केट तक सही तरीके से पहुँच पा रहा है? जो दूध, दूध का कारोबार करते हैं उनको कोई मुश्किल आ रही है, क्या कहेंगे?
आपने बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बात रखी। वही मतलब जो दूर दराज इलाके में गांव में जो फसल काट करके जो रखते हैं, जैसे गांव वाले फार्मर्स, वो अभी इम्फाल तक पहुंचने में बहुत दिक्कत है। हालांकि पहले पहुंचते थे, लेकिन आजकल पहुंचना बंद हो गया, क्योंकि जो भी वेजिटेबल का दुकान जो पहले यहाँ पर आकर के बिक्री होते थे।
शरद, बिल्कुल पहुंचना तो बंद हो गया है कि, कि लेकिन MANIPUR सरकार क्या कोई ऐसी व्यवस्था कर रही है कि उसको लाया जाए, क्योंकि किसानों को नुकसान हो रहा है और उनके पास अगर सरकारी तंत्र, सरकार की ओर से कोई जाता है, स्थानीय प्रशासन के लोग जाते हैं, उनका जो प्रोडक्ट है वो खरीदते हैं तो निश्चित तौर पर उनको राशन भी पहुंचाया जा सकता है। क्या वहाँ पे कोई ऐसी व्यवस्था हो रही है?
सरकार ने अपने तरफ से ज़रूर आश्वासन दिया है कि जो भी ज़रूरतमंद चीज़ें, खास करके जो हरी सब्जी वगैरह जो गांव से जो किसान जो काट करके ले आते थे पहले, उसको फिर से वो इम्फाल तक ले आएंगे और घर घर तक पहुंचाने की उन्हें बात की थी, लेकिन अभी तक तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। हालांकि कुछ एनजीओ कुछ एनजीओ जैसे ऑर्गेनिक जो वेजिटेबल वगैरह जो है वो पहले से ही वो होम डिलीवरी करते थे, अभी भी उनका होम डिलीवरी सिस्टम लागू है। खास करके अगर देखा जाए तो फिर बड़ी तादाद पर तो फिर ये ज़मीनी स्तर पर, ज़मीनी स्तर पर ये देखने को नहीं मिला। हालांकि अभी दो दिन हुआ लॉकडाउन पूरी तरीके से, पूरी तरीके से इंटेंसिफाइड किया गया। पहले मैंने कह, बताया था ज़रूरत चीज़ें खरीदने के लिए मौका दिया जाता था, वो बंद हो गया। दो दिन हुए बंद हुए, ज़्यादा दिन अगर होगा तो लोगों को दिक्कतें का सामना करना पड़ेगा। हालांकि सरकार ने जो आश्वासन दी थी कि होम डिलीवरी का सिस्टम वो बाकायदा लागू करेंगे ताकि लोगों तक ज़रूरतमंद चीज़ों को मुहैया कराए, लेकिन वो अभी तक ज़मीनी स्तर पर देखने को नहीं मिला।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि अभी तक वो प्रैक्टिकली शुरू नहीं हो पाया है पंद्रह दिन बाद भी। शरद, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इस बात पर खास नज़र रखिए कि वहाँ के किसानों को, वहाँ के जो फार्मर्स हैं उनको कोई तकलीफ ना हो, सरकारी तंत्र क्या कर रही है उस पर भी आप नज़र बनाए रखिएगा, हम आपसे आगे भी जुड़ेंगे। तो शरद चंद्र हमारे इम्फाल के ब्यूरो चीफ हैं, वो भी ऐसा ही बता रहे थे कि एनजीओ, कुछ एनजीओ आगे आए हैं लेकिन वहाँ पे सरकारी तंत्र अभी तक फिसड्डी साबित हुई है, क्या कहेंगे?
देखिए, सरकार ने जब लॉकडाउन करना ज़रूरी था, ये पहले से ही चाइना में या विश्व में लोग त्रासदी में आ चुके थे, तो सरकार को इसकी तैयारी करनी चाहिए थी। सरकार ने हेल्थ विभाग पे तैयारी तो की, लेकिन इसके अलावा लोगों पर जो इसके और दूसरे तरफ से जो इफेक्ट पड़ेगा खाद्यान्न का या और चीज़ों का, उसके तरफ सरकार का ध्यान ही नहीं गया। तो मैं यही कहूँगा कि सरकार ने जो लॉकडाउन के जरिए लोगों को सुरक्षित करने का प्रयास किया, लेकिन उसके दूसरे जरिए खाद्यान्न के अभाव से या भूख के अभाव से लोगों पर का क्या हाल होगा, इसके लिए सरकार के पास कोई प्लानिंग नहीं थी, कोई तैयारी नहीं थी और सरकार इसमें विफल रही है। सरकार को आम जनता के प्रतिनिधित्व के हिसाब से आम जनता के सुख और सुविधा का ख्याल भी रखना चाहिए। स्वास्थ्य जरूरी है, लॉकडाउन भी जरूरी है, लेकिन हमारी सरकार जिस तरह से हम संपन्न सरकार कहते हैं कि संपन्नता है, हमारे पास खाद्यान्न की भंडार है, हम साल दो साल तक लोगों को खिला सकते हैं, ऐसे परिस्थिति में सरकार को लोगों तक अनाज पहुंचाना चाहिए।
नहीं जी, खा, खाद्यान्न का भंडार तो है, लेकिन वितरण प्रणाली की बात कर रहा हूँ विजय जी, हमारे पास ये ये सही है कि खाद्यान्न का भंडार है और बिल्कुल भ्रष्टाचार के के खिलाफ ही ये सरकार लड़ते लड़ते नहीं नहीं बिल्कुल फंसी नहीं है।
लेकिन नहीं वही कर, लेकिन लोगों तक पहुंचाना, मैं वही कर लोग वितरण प्रणाली होना चाहिए और ये भ्रष्टाचार रुकना चाहिए, सरकार का भ्रष्टाचार रुकना चाहिए। खुद भ्रष्टाचार के दलदल में फंसती जा रही है। नहीं, ऐसा तो हम,
जब एक आपदा आती है, नहीं रमन जी आपको मानना पड़ेगा, जब एक आपदा आती है और अचानक आती है, अचानक आती है तो तो हमें पता चलता है कि आखिर सिस्टम में गड़बड़ियाँ कहाँ, क्या कहेंगे?
मैं मान सरकार जहां अच्छा काम करता है हम कर रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग काम कर रही है, हम मान रहे कि कर रहा है, लेकिन जहां दूसरे विभाग कर आप ही दिखा रहे हैं, आप ही के चैनल पे दिखाया जा रहा है कि 25 किलो की जगह 22 किलो चावल दिया जा रहा है, 18 किलो चावल दिया जा रहा है।
नहीं, मैं रमन जी, रमन जी देखिए ऐसा है कि भ्रष्टाचार की कहीं नहीं, नहीं देखिए ये देखिए एक आध एग्जाम्पल सुनिए मेरी बात है, ठीक है, आपने दिखाया, हम लोगों ने देखा, अब उस एग्जाम्पल, वो एग्जाम्पल देखिए, वो एग्जाम्पल टोटल नहीं है, कहीं होता है।
नहीं, नहीं वही तो देखना है।
बात क्या है, समस्या क्या है, देखिए समस्या, सवाल ये है कि हम समस्या के समाधान के लिए बैठे।
माने आप मानते हैं कि कहीं कहीं भ्रष्टाचार हो रहा है अभी भी?
आज मीडिया का ये देखिए आज मीडिया प्लेटफॉर्म पे हम बैठे हैं, ये हमारा ये दायित्व बनता है कि समस्याओं को चिन्हित करें और समस्याओं के समाधान के
नहीं, जहां गलतियां हो उसे मान लेना चाहिए। नहीं,
जी हाँ बिल्कुल।
हेतु हम आगे बढ़े।
ये आरोप मीडिया ही लगा रही है ना।
और खामियां जो है उसको भी सामने लाए ये।
आप जैसे लाया जाए, खामियां आप ला रहे हैं, ठीक है, मैं तो ये नहीं कर रहा हूं।
जी।
अगर देखिए आज तो हमने व्यवस्था की है भारतीय जनता पार्टी में, आपकी एक बात कह रहा हूं कि मैं अब कोई पक्ष की बात नहीं कर रहा हूं।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी ने अपने सारे कार्यकर्ताओं को कहा है कि आप जहां बैठे हैं अपने दस घर को कम से कम दें। अगर हर व्यक्ति अपने जहां बैठा है दस घर को देगा तो समस्या नहीं रहेगी।
जी।
सवाल होता है हर उंगली बराबर नहीं होती। मेरी
नहीं नहीं,
जी।
बात को सुनिए, आज सरकार नहीं, मेरी मेरी आप आप एक लाइन में झा जी, एक लाइन में आप आलोचना को खत्म नहीं कर सकते हैं दोष दे करके, फिंगरिंग करके समस्या का समाधान नहीं होता है।
हर कार्यकर्ता हर कार्यकर्ता इतना सक्षम भी नहीं होगा कि हर दस आदमी को खिला सके। मैं मैं दोस्त, देखिए, दोस्त जहां अच्छा काम कर रहे कर रहे हैं,
अब नहीं, अब जहां कहां समस्या कहां हो रही है, मैं आपको तो आज समस्या में आइए, पहले आइडेंटिफाई करें हम समस्या की।
जहां गलत काम कर रहा है वहां तो बोलना पड़ेगा ना सरकार गलत कर रही है।
हम कह रहे हैं कि डिस्ट्रीब्यूशंस, हम चाह रहे हैं कि लोगों को लॉकडाउन हम मेंटेन करें, लोगों को उनके घर तक पहुंचाएं। अब ये डिस्ट्रीब्यूशंस नेटवर्क, जिसको हम डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कहते हैं, सोर्स से उठे होम तक जाए।
माने आप मानते हैं डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कमजोर
जी हाँ, बिल्कुल।
नहीं नहीं, मेरी
है,
जी हाँ, समय की कमी है।
बात सुनिए, मैं हम मैं
विजय गुप्ता जी, आपने बहुत कहा कि डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम को दुरुस्त करना होगा और हमारे जो ASSAM के आपूर्ति मंत्री है उन्हें भी शायद थोड़ी समझने की ज़रूरत है फणीभूषण चौधरी को, को, को डिस्ट्रीब्यूशन एक प्रॉपर और, और आप जैसे लोग, क्योंकि आप व्यवसाय से भी जुड़े
नहीं, वो कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि वो कर रहे हैं, सरकार कर रही है
सरकार कर रही है, लोगों तक पहुंच नहीं पा रही है,
हैं, आप जैसे लोगों को भी उनका, उनका पूर्ण सहयोग करना होगा और सभी को करना होगा, क्योंकि हम देश महासंकट से गुजर रहा है, हमें लॉकडाउन का पालन करना होगा और खुद स्वस्थ रहना होगा।
ना, हम लोग तो कर रहे हैं।
लोगों को स्वस्थ रहने के लिए साफ सफाई कैसे मेंटेन की जाए, हाइजीन कैसे मेंटेन की जाए और सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन की जाए, इसके बारे में एक दूसरे को बताना होगा। लेकिन इसके, इसके साथ ये जरूरी ये भी है कि भूखा पेट भजन होए ना गोपाल।
भूखे।
मुद्दा में आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।